Welcome guys, A M और Pm ये कोई बड़ा चीज़ नहीं है और आज इस वीडियो में हम जानेंगे Am Aur Pm कब शुरू होता है और कब ख़त्म होता है। Am और Pm का फुल फॉर्म क्या होता है, Am और Pm का परिभाषा क्या होता है, आज इस वीडियो में आपको क्लियर पता चल जाएगा। अब देखिए, रात 12 बजे से लेकर दिन ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक के समय अंतराल को हम लोग Am कहते हैं। यानी Am कब से कब लिखाता है, तो रात 12 बजे से लेकर दिन ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप Am लिख सकते हैं, ठीक है। और Am का फुल फॉर्म होता है एंटी मेरिडियन, ओके। आप Am ना कह करके आप एंटी मेरिडियन भी कह सकते हैं और इसे ही शॉर्ट में हम लोग Am कह देते हैं, ठीक है। और हिंदी में कहा जाता है पूर्वाह्न, ओके। तो आपसे अगर कोई पूछते हैं कि पूर्वाह्न किसे कहते हैं, तो आप कह दीजिएगा कि मध्य रात्रि 12 बजे से लेकर दोपहर ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक के समय अंतराल को हम लोग Am कहते हैं, यानी पूर्वाह्न कहते हैं, ओके। तो ये चीज़ आप आसानी से समझ गए होंगे। अब देखिए, दिन 12 बजे से लेकर रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक के समय अंतराल को हम लोग क्या कहेंगे, Pm। यानी दिन 12 बजे से रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक हम लोग Pm लिखते हैं, ठीक है। और Pm का फुल फॉर्म क्या होता है, पोस्ट मेरिडियन, ठीक है। और पोस्ट मेरिडियन को ही हम लोग शॉर्ट में Pm लिखते हैं और हिंदी में अपराह्न कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप आसानी से इजीली समझ गए होंगे। तो I hope इस वीडियो में आपने बहुत कुछ सीखा।